नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की यह मुख्य जानकारी हम लेकर आए हैं उन लोगों के लिए जो कि पेप्टिक अल्सर की भारी समस्या से जूझ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए आसान भाषा में आपको बता दें, पेप्टिक अल्सर वो बीमारी है जिसमें पेट में छाले हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उन्हीं लोगों के लिए यह जानकारी लेकर आए हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताया जा रहा है कि ऐसी कौन सी पाँच चीजें होती हैं जो पेप्टिक अल्सर यानी कि पेट में अगर छाले हो रहे हों तो ऐसी सिचुएशन में आप बिल्कुल इनका सेवन ना करें, नहीं तो आपके लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है। तो दोस्तों, ऐसे में आपका बिना कोई वक्त गवाए चलिए बताते हैं वो चीजें कौन-कौन सी है। तो दोस्तों, पहले नंबर पर आते हैं स्पाइसी फूड्स। जी हाँ दोस्तों, पेट के छाले होने पर स्पाइसी फूड्स यानी कि बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले वाले खाना खाने से परहेज करना चाहिए, क्योंकि इससे आपकी स्थिति और भी ज़्यादा खराब हो सकती है। दरअसल मसाले गर्म होते हैं और ये पेट के छालों को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इसके अलावा इन मसालों की वजह से पेट में दर्द और जलन जैसी समस्याएँ देखने को मिलती हैं। बात करते हैं दूसरी चीज की, जो कि है रेड मीट। दोस्तों, रेड मीट का सेवन भी पेप्टिक अल्सर के लिए खतरनाक हो सकता है। दरअसल रेड मीट में फैट और प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होती है और इसे पचाना पेट के लिए भी काफी कठिन होता है, इसलिए पेट को इसे पचाने के लिए ज्यादा मात्रा में एसिड रिलीज करना पड़ता है। रेड मीट के पचने में समय लगता है, इसलिए ये एसिड ज्यादा समय तक मौजूद रहता है, जिससे आपकी तकलीफ और बढ़ जाती है। इसलिए पेप्टिक अल्सर यानी कि पेट में छाले होने पर आपको इस चीज का सेवन नहीं करना चाहिए। बात करते हैं तीसरी चीज की, जो कि है अल्कोहल यानी कि शराब। दोस्तों, शराब और अल्कोहलिक पदार्थों का सेवन पेट के अल्सर में करना खतरनाक हो सकता है। इन मामलों में कई बार तो शराब इतनी खतरनाक हो जाती है कि मरीज की जान तक ले सकती है। जी हाँ दोस्तों, दरअसल शराब का सेवन आंतों और लीवर को तो प्रभावित करता ही है, इसके अलावा ये पेट में एसिड का लेवल भी बढ़ा देता है, इसलिए पेट के अल्सर में शराब कभी ना पिएं। बात करते हैं अगली चीज की, जो कि है डेयरी प्रोडक्ट्स। दोस्तों, पेट के कैंसर में डेयरी उत्पादों के सेवन से भी काफी ज्यादा खतरा रहता है। डेयरी प्रोडक्ट्स फैट से भरे हुए होते हैं, इसलिए भारी डेयरी प्रोडक्ट जैसे कि पनीर, चीज, बटर, योगर्ट आदि का सेवन आप ना करें। हालाँकि दूध और छाछ जैसे हल्के पदार्थों को कम मात्रा में सेवन किया जा सकता है। पेट के अल्सर में सोया प्रोडक्ट का सेवन करना भी आप बंद कर दें। बात करते हैं अगली चीज की, जो कि है फास्ट फूड। दोस्तों, फास्ट फूड और, और पैक्ड फूड में ट्रांस फैट की मात्रा ज्यादा होती है, इसलिए ये फूड्स आसानी से पच नहीं पाते।
पेट में एसिड की मात्रा को बढ़ाते हैं। एसिड की वजह से पेट में जलन होने लगती है, इसलिए fast foods, junk foods, baked food का सेवन करना आप बिल्कुल बंद कर दें। तो दोस्तों, ये थी वो पांच चीजें जो कि पेट के अल्सर में बिल्कुल नहीं खानी चाहिए, नहीं तो इसके नतीजे जो है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की एक ज़रूरी जानकारी आप लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।